हालो फ्रेंड्स, वेल्कम बेक टो नो दर लेक्चर और स्टेटिक्स आई क्यूव, स्टेटिक्स आई क्यूव में आप सभी का स्वागत है, साथ ही हम आप सभी का स्वागत करते हैं आप सभी के लिए जो लॉंच की गई है, SSE CGL MENDS की exam होनी वाली है CHSL की exam होनी वाली है और MTS की exam होनी वाली है इन समस्ते तीनों exam को देखते विए आप सभी के लिए एक शांदार series launch की गई है उसका नाम है अन्दिम पड़ाव series और इस series के अंदर हम Static GK को cover करते हैं जी हाँ Static GK के 30 plus महतपूर important topic जिन से आपकी exam में QSAN पूछे जाते हैं उन सभी topicों को हम करमभाई जी हां से अद्दियन करते हैं और आज के इस शांदार session में बात करने वाल है पंचवर्शी योजना जी हाँ पंचवर्शी योजना के उपर आज बात करने वाल है जिसे 5PR plan जी हाँ 5PR plan कहा जाता है इसके संदर्ब में दोस्तों किस परकार से आपको SSC CGL में CHSL में QSAN किस परकार से put up कर सकता है तो दोस्तों पंचवर्शी योजना से QSAN पूछे जाने की probability काफी अधिक है पूछे गए है इसलिए दोस्तों आप सभी के लिए यह आज का सेशन पंचवर्शी योजना का काफी आएम हो जाता है आपकी यदि 2030 में किसी परकार से एक्जाम है तो उसके लिए सेशन काफी मैथफून होने वाला है तो दोस्तों यदि आज है आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइबर के बेल आइकन पर प्रेस कर दीजेगा ताकि इस परकार के समस्त वीडियो आपको सही समय से मिल सेके और आपने जो सपना देख रखा है 2023 में दोस्तों वेकेंसी को क्रेक करने का तो है आपका यहां से पूरा होने वाला है तो चलिए आज की शांदार सेशन का आगाज करते हैं और बात करते हैं एक्जाम में छपने वाली सिरीज के मद्दे ने जल सबसे पहले बात करने वाले पंचवर्शी योजना जी हां पंचवर्शी योजना को फाइप एर प्लान भी कहा जाता है जी हां आयोग है दोस्तों एक सविदानिक निकाई नहीं है ये गेर सविदानिक निकाई है गेर सविदानिक निकाई से यहां आश्य है कि हमारे सविदान में इस परकार के आयोग का किसी परकार से कोई उलेक नहीं है यह केवल है यहां पे पंचवर्शी योजनाओं के किरियान्वे 1950 के अंदर योजना आयोग के पर्थम अध्यक्स होते हैं और बात करते हैं उपाध्यक्स की तो उपाध्यक्स की ने बनAY गया था तो दोस्तों refinedley यहां से पूट-प कर सकता है कि योजना आयोग के उपाध्यक्स कोन थे तो दोस्तों उस समय गुल-जारी लान नंदा थे जी ह यां पर देश की विकास के लिए, यां पर भावीषय में जो योजना है किस प्रकार की मुख्यकरी है और दोस्तों बाफक करते हैं, जो पंचवर्षी योजना USSR का model पर आदारित है, और USSR का जनक की बात करते है तो Joseph Stalin है, जो ुउससर का model का आदारित है और इनुंगे जोसेफ स्टाइलिन जो की USSR model के जनक है और इनी के model के आदार पर भारत में पंचवर्शी योजना लागो की गई है, पंचवर्शी योजनाओं को किर्यानवन करने के लिए योजनायोग की स्तापना होती है एक बार फिर से देखते हैं इस्टोडेंट्स योजनायोग के बारे में योजनायोग की स्तापना 15 मार्च 1950 को होती है 15 मार्च 1950 को योजनायोग की स्तापना होती है यह गईर सवेदानिक निकाई है इसके अद्यक्स है जो कि प्रदानमंत्री होते हैं और तत्कालिन प्रदानमंत्री जो पंडे ज्वाला नेरूते तो परतम अद्यक्स भी दोस्तों पंडे ज्वाला नेरू होते हैं उपाद्यक्स की बात करते हैं तो उपाद्यक्स कुलजारी लान नंदा है जो कि योजना आती है, बीच में योजना उकास भी रहता है, उसके बारे में भी विस्तरत अध्यन करने वाले है, तो 2015 में दोस्तों, पंचवर्शी योजना को समाप्त कर दिया जाता है, और एको नए आयोग की स्थापना की जाती है, उसका नाम है निती आयोग जी हाँ, निती आय जी हाँ, जो बारत का परदानमंत्री होगा, वही नीती आयोग का देक्स होगा, पर्थम उपादेक्स की बात करते हैं, नीती आयोग की पर्थम उपादेक्स, जिनका नाम है अरविंद पंगडिया जी हाँ, अरविंद पंगडिया है, जो की नीती आयोग के पर्थम उपा पता होना चीए और वरत्वान CEO पूछा जाता है examiner के द्वारा यहां तो नीतियायोग के वरत्वान CEO है जो की परमेश वर मैयर है चलिएगा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पर्थम पंचवर्शी योजना तो दोस्तों पंचवर्शी योजना से क्यूशन तीन चार करते हैं पंचवर्शी योजना का प्रथम पंचवर्शी योजना का कारीकाल होता है नीसस oo इक च्वर्शी योजना से लेकर Anil तो पर्थम पंचवर्शी योजना है जो कि हेराड डॉमल मोदर पर आदारित है इसके जनक की बात करते हैं तो सुभाज संद्र बोस है जो कि इसके पर्थम पंचवर्शी योजना की जनक है इसे संसद में कब पेस किया गया तो आठ दिसमर उननीस सु एक्याओन में इसे संस परतंब सेरी रखा गया है वह है करशी वय स्चाई रखा है तो दोस्तों उद्देश से रखा गया है पर झेया कर्शी वहसी चाई बात करते हैं दो 2.1 परतिशत लक्षे रखा गया लेकिन प्राप्त हुआ तीन दसमल उच्छे परतिशत तो परतम पंचवर्शी योजना यहां से सपल होती है जो लक्षी टार्गेट रखा जाता है उससे भी बहतर प्रदसन करती है यह है तो 2.1 से अधिक तीन दसमल उच्छे परतिशत यह लक्षे प्राप्त करती है चली गए स्टूडेंस आगे बढ़ते हैं दुट्य पंचवर्शी योजना दुट्य पंचवर्शी योजना से भी तमाम उनी चार प्रकार से क्यूशन पूछे जाते हैं इसका कारिकाल कब रहा इसके दोस्तों लक्षे कितना रहा किस मोडल पर अधारित इसका उद्देश से क्या रखा गया तो हम बात करते हैं दुट्य पंचवर्शी योजना चलती है 1951 से लेकर 1955 तक फिर उसके बात में 1956 से覺 दुट्य पंचवर्शी योजना का कारिकाल रहता है पर उसके बाद में बात करते हैं इसके अध्यक्स की दूट्टी पंचवर्शी योजना की अध्यक्स भी दोस्तु पन्डी जो आला नेरु थे उपाढदक्स की बात करते हैं तो कृष्णा मचारी है जो कि यहाँ पे उपादक्स थे लक्षे क्या रखा गया लक्षे रखा गया 4.5 परतीसते लेकिन प्राप्त हुआ 4.2 परतीसते तो यहां पर दोस्तों जो टार्गेट लक्षे फिक्स किया गया था उसके पास पहुंच पाए है और यह बात करते हैं द्वित्य पंचवर्शी ओजना किस मोडल पर आदारित है परत्म पंचवर्शी ओजना है जो महाल 9.2 पर आदारित है परत्म पंचवर्शी ओजना है जो महाल 9.2 मोडल पर आदारित है और दोस्तों इसका उद्देश्य की बात करते है तो ओध्योगीक विकास इसका उद्देर से रखा गया है, जबकि दोस्तों, जो पर्थम पंच्वरसी ओजना का कारेकाल रेता है। दूस्तों इस परकार से बात करें और परतम पंचवर्शी ओजना का उद्देश्य कर्शी वर्षी चाहिए रखा गया है, जब कि यहां पर बात करते हैं, दूस्तों इस परकार से आपको कंपेर करके पढ़ना है, जिससे आपको जल्दी ज्यादा याद होने वाला है, चलिएगा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, ति तृतिय पंचवर्शी ओजना, तो इसका कारेकाल रहता हैं 1961 से 1956, इसके अद्दक्स्ते पंडि ज्वालान नेरू, उपदक्स्त की बात करते हैं, तो गुलजारी लान नंदा है, जो की इसकी उपदक्स्ते हैं, इसमें लक राष्ट्रे आय एंकर्शी उत्पादन में 30% तक वर्दी करना दोस्तों, तिरते पंचवर्शी ओजना का लक्षे रखा गया है, तो तिरते पंचवर्शी ओजना है, जो दोस्तों, जोन सेंडी और सूकम चक्रवर्थी मोडल पर आदारित है, तो दोस्तों, यह तमाम फैक और तिरते फाइनेंशिन प्लान था पंचवर्शी ओजना थी, उसमें ट्रेकल डाउन थियोरी का अनुसरन किया गया है, तो दोस्तों, जो पर्थम पंचवर्शी ओजना आती है 1921 से 1905 तक, और फिर दूसरी आती है 1956 से लेकर दोस्तों, यहां पर तिरते पंचवर्शी ओ योजना आती है, इन तीनों योजनाओं में जो किस प्लान पर आधारित है, तो उसमें दोस्तों ट्रेकल डाउन थियोरी का अनुसरन किया गया है, तो दोस्तों यह भी काफी इंपोर्टेंट क्यूशन है, सैसी का काफी प्रिये क्यूशन है, और यह दोस्तों बार बार क्य पर लगा लिजेगा बात करते हैं तीन पंचवर्शी योजना के बाद होने के बाद में दोस्तों यहां पर आउकास आता है यह यहां पर बात करते हैं यहां पर इसाँ पर शकास यहां पर आउकास के बात करते हैं चतुर्थ-पंचवर्शी योजना के उपर तो चतुर्थ-पंचवर्शी योजना का जो कारेकाल रहता है तो दोस्तों 1961 में तृतिय पंच्वर्श योजना समापत होती है उसके बाद में 1961 से लेकर 1963 तक यहां पे योजना उकास रहता है फिर उसके बाद में दोस्तों 1989 से 194 तक यहां पे कारेकाल रहता है इसमें लक्षय रखा जाता है पांच दसमल्व शेंपर वास्तों में लेकिन प्राप्त होता है 13 evangelical किसे फोर्मूले पर यहां प्रॉट्विल का दारित है, इस्तुर्था के साथ विकास था आत्म निर्वर्टा की स्तति प्राप्त करना गशे रखा है, इस इसमें करशी छेत्र को तेजु विकास वाजी हां जो ₹Coel töट Marx उजना है, इसमें करशी छेत्र तो दोस्तों यह क्यूशन भी काफी इंपोर्टेंट हो जाता है, एक्जामिनर यहां से क्यूशन पूट अप कर सकता है, कि कौन सी पंचवर्शी योजना, जो अर्थ वेवस्ता के विकास को पहली बार गती देने वाली पंचवर्शी योजना थी, तो हम बात करते हैं, चोत् बात करते हैं, और बात करते हैं, पांचवी पंचवर्शी योजना, जी हां, पांचवी पंचवर्शी योजना के उपर बात करते हैं, तो इसका कारेकाल रहता है, उननीस सो चोंतर से उननीस ओटतर तक, इस पांचवी पंचवर्शी योजना में प्रात्मिक्ता है क्या रह और बात करते हैं गरीबी एठाओ का नारा भी इसी पंकष जोजना में दिया गया तो दोसतों यहांसे कि एक्जामिनर सीथा सिथा क्यूशन यहां से उठा सकता है गरीभी एठाओ का नारा कौन साथम+, देशाए सरकार ने इसको स्विकार किया और iki स्थापना नाबाड की इस्टापना बारा जुलाई। सकता है कि कुस्व पंचवर्षी योजना के उठा नाबाड की जाती है तो हम सबस्कास कि यहां परमी किरयानोय दीन नापात करते ए monstr Church को नौने के पहला योजना उकास दोस्तों तीसरी पंचवर्शी योजना समाप्त होने के बाद आता है और यहाँ पे दूसरा जो योजना उकास आता है वह पांचवी पंचवर्शी योजना समाप्त होने के बाद दो वर्स का आता है तो 1989 से लेकर 1980 तग यहाँ पे योजना उकास रहता है चलिए आगे बढ़ते होर बात करते हैं छटी पंचवर्शी योजना तो छटी पंचवर्शी योजना कारेकाल रहता है उनीस सो सी से उनीस सो पिच्यासी इसका उद्देश से क्या रखा गया गरीबी निवारण आर्थिक विकास और आदूनीकरण पर ध्यान दिया गया तो साथ्वी पंचवर्शी योजना का शकरते हैं छोडी सो नीस सो नव्देश का नारा क्या रहा तो भोजन काम और उत्रफदन है जो की सातवी पंचवर्शी योजना का नारा रहा, सातवी बात करते हैं इसके उद्देशे के उपर, तो सातवी पंचवर्शी योजना का उद्देशे रहा, रोजगार, शिक्षा, और जन स्वास्ते पर अधिक बल दिया जाता है, सातवी पंचवर्शी योजना में, आगे काल रहता है 1992 से 1997 तक जी हाँ 1902 में से लेकर 1907 में तक यहां पर आठवी पंचवर्शी योजना कारिय करती है इसका उद्देश क्या रखा जाता है रोजगार आधुनिक विकास जी हाँ रोजगार आधुनिक विकास और आत्म निर्वर्ता पर बल दिया जाता है तो 855 योजन जी हाँ, 1997 में से 2002 तक इसकी पंचवर्ची उजना का कारेकाल रहता है, साथ ही हम बात करते हैं, मानव विकास के साथ नियाई पून वित्रण एम समानता पर बल दिया जाता है, तो दोस्तों जो नवी पंचवर्ची उजना होती है, उसका जो मुख्य उद्देश से रखा जा जाता है, मुख्य उद्देश से रखा जाता है, वह है मानव विकास के साथ नियाई पून वित्रण एम समानता पर बल दिख दिया जाता है, साथ ही बात करते हैं, जो नतराश्टी मंदी आती है, निस सु सित्यान में से 2002 के मद्दे, तो मंदी की कारण ऐसाफल रही, तो द नवी पनचोरशी योजना है, जो कि अंतराश्टी मंदी कि कारण यहांप ऐसाफल रहती है, चली गा, आगे बढ़ते हैं, और बात करते हैं, दस्वी पनचोरशी योजना का कारेकाल रहता है, उन्नीस सो बान्घम से लेकर जाजार साथ से लेकर, दोह eternity बारा तक और दोस्तों, इसका उड़ेश से रखा जाता है, ति वृत आएम समावी इसी विकास दोस्तों, इसका उड़ेश से रखा जाता है और पूरे योजनाकाल में सर्वाधिक वर्दी दर आकी गई तो गियारवी पंचवर्षी उजना में स 2017 तक इसका कारेकाल रहता है इसका उद्देश से रहता है तिवृता एम समावी सी विकास और दोस्तों आप सभी को बता है जब बारवी पंचवर्शी ओजना अपने जो कारेकाल चल रहता उसके मद्दे नजर यहां पे जो 2015 में 2015 में एक जनुरी 2015 को यहां पे निती आयोग की स्तापना की जाती है और दोस्तों वहां से यहां पे पंचवर्शी ओजनाओं को बंद कर दिया जाता है और एक नए आयोगी संगटन की स्तापना की जाती है उसका नाम है निती आयोग निती आयोग के दोस्तों जो अद्देक्स की बात करते हैं उसके बारे में चर्चा कर चुके हैं जो परत्म अद्धिक्स ते बात करते हैं तो अरविंद पंगडिया यहां पर वर्तमान वेरिस के वरतमान की उपादक्स है CEO की बात करते हैं परतम CEO है सिन दूसरी खुलर है जब की बात करें नीतियायों के वरतमान CEO के उपर है तो जो परमेश्वर मैयर है जो कि आप वरतमान CEO है तो दोस्तों आज के सेशन में पंचवर्शी ओजनाओ से किस परकार से Qsern पूछा जा सकता है उसके उपर हमने चर्चा की है तो आज का सेशन में हमने पंचवर्शी ओजनाओ से पूछे जा सकने वाली सभी उन तमाम क्यूशनों की जो कि आपके SLC CGL T2 के लिए इंपोर्टेंट है CHSL के लिए इंपोर्टेंट है साथ ही हम MTS के लिए भी दोस्ते यहां से प्रतेक्षिप में एक Qsern पूछा जा कर दीजेगा ताकि इस परकार के समस्त वीडियो आपको सही समय से मिल सके तो दोस्तों मिलते हैं इसी परकार के अगले सेशन के साथ जय हिंद जय भारत